अब हम बात कर लेते हैं होमवर्क की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, अभी क्या करूँगी मैं, टेलीग्राम पर जो हमारा TELEGRAM CHANNEL है, टेलीग्राम का चैनल का आपको पता होगा at the rate savvy forensics, तो अगर आप लोग उससे कनेक्टेड नहीं हैं तो पहले तो कनेक्ट हो जाइए। आपको डायरेक्टली टेलीग्राम पर जाकर सर्च करना है savvy forensics, आपको मिल जाएगा आराम से। उसके अलावा अगर आपको नहीं मिलता है तो आप जो, अ, हमारा यूट्यूब है वहाँ पर आपके अबाउट सेक्शन में लास्ट में लिंक मिल जाएगा अबाउट सेक्शन में, तो वहाँ से भी जाकर आप कनेक्ट कर सकते हैं। Savvy forensics जो हमारा TELEGRAM CHANNEL है, यहाँ पर मैं एक पीडीएफ शेयर करूँगी और वो पीडीएफ जो है अलग-अलग तरह की राइटिंग की पीडीएफ है। मतलब जो मैंने आपको पता होगा, अगर याद होगा, कुछ टाइम पहले, कुछ नहीं I think बहुत टाइम पहले मैंने आप लोगों से ही आपके जो हैंड राइटिंग के सैम्पल्स रहते हैं उनका कलेक्शन करवाया था, ठीक है। तो अब जो मैं पीडीएफ शेयर करूँगी तो उसमें हैंड राइटिंग के आपके, अ, बहुत सारे उसमें सैम्पल्स हैं, एग्जाम्पलर्स हैं, इनफैक्ट बहुत सारे उसमें हैं। अब आपको उसमें राइट हैंडेड भी हैं, उसमें लेफ़्ट हैंडेड भी हैं, उसमें कुछ जो सैम्पल हैं वो ऐसे इंडिविजुअल्स के भी हैं जो एम्बीडेक्स्ट्रस हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो छोटे बच्चों की राइटिंग के हैं, यानी कि अलग-अलग एज के अलग-अलग, अ, हैंड से लिखे हुए और एक ही इंडिविजुअल जो कि अपने दोनों हैंड से लिख सकता है। तो अल-, इस तरह के मैंने बहुत सारे सैम्पल्स को कलेक्ट किया है। अब वो पीडीएफ मैं आपको इस TELEGRAM CHANNEL पर शेयर करूँगी, वो आपको डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के बाद में आप चाहें तो उसका ज़ेरॉक्स निकालें, बेस्ट ऑप्शन तो वही है कि आप प्रिंट आउट निकालें। उसके बाद में आपको क्या करना है, जब आपने प्रिंट आउट ले लिया फिर उसमें आपको चेक करना है एक एक राइटिंग को। ऐसा नहीं है कि एक ही इंडिविजुअल ने कई बार लिखा है, सारी राइटिंग अलग-अलग है। उसमें आपको ये चेक करना है और मुझे बताना है कि देखिए मान लीजिए आपने एक पेज निकाला, एक पेज पे ये राइटिंग लिखी हुई है। अब पहले तो आपको क्या करना है, इसमें आपको चेक करना है कौन-कौन से आइडेंटिफिकेशन फीचर्स हैं, वो आपको मार्क करना है। मान लीजिए यहाँ पर कुछ है, यहाँ पर कुछ है, तो आपने इसको मार्क कर दिया और फिर यहीं से डैश लगा के बता दिया कि इसमें क्या चेंज है। जैसे कि आई की डॉट का चेंज है तो आपने बता दिया कि आई का डॉट आपका इस तरह का बना हुआ है, बाकियों में आपका अलग तरह का बना हुआ है। तो इस तरह से आपको क्या-क्या आपको एग्जामिनेशन करना है, ये चीज़ हो गई, मतलब आइडेंटिफिकेशन फीचर्स आपको ढूंढने हैं। उसके बाद में आपको ये बताना है कि इसमें जो कि आपको राइटिंग मिली है उस राइटिंग में ये आप कैसे फाइंड आउट करेंगे कि वो लेफ़्ट हैंडेड है या फिर वो राइट हैंडेड है या फिर वो एम्बीडेक्स्ट्रस है। ये चीज़ आपको बतानी है कि जो आपको आपके पास आपके सामने राइटिंग है उसमें ऐसा कौन सा फीचर है या फिर किस बेस पर आप कह सकते हैं कि वो लेफ़्ट हैंडेड है, राइट हैंडेड है या फिर एम्बीडेक्स्ट्रस है। एम्बीडेक्स्ट्रस इंडिविजुअल ने भी लिखा है तो उसकी उसने लेफ़्ट हैंड से लिखा है या उसके उसने राइट हैंड से लिखा है, ये आपको बताना है। उसके अलावा ये आपको बताना है कि ये जो राइटिंग है वो किसी छोटे बच्चे ने लिखी है, छोटे बच्चे इन the sense 10 साल से कम की एज वाले ने लिखा है या फिर किसी बड़े ने लिखा है। तो ये चीज़ आपको फाइंड आउट करनी है। आपको क्या क्या करना है, पहले तो हर एक राइटिंग के जो आइडेंटिफिकेशन फीचर्स हैं जो उस पर्टिकुलर राइटिंग के डिफरेंट हैं, यूनिक हैं, वो आपको आइडेंटिफाई करना है। पहला काम हो गया आइडेंटिफिकेशन का। सेकेंड काम है आपका ये बताना कि वो जो राइटिंग है वो लेफ्ट हैंड से लिखी गई है या राइट हैंड से लिखी गई है, ये काम हो गया। तीसरा ये काम हो गया, ये आपको बताना है कि वो जो राइटिंग है दस साल से छोटे बच्चे ने लिखी है या फिर किसी बड़े ने लिखी है, ये तीन काम हो गए। उसके अलावा जो आपको एम्बीडेक्स्ट्रस राइटिंग मिलेगी वो वहाँ पर आपको पता नहीं होगा कि एम्बीडेक्स्ट्रस है, वो आपको आइडेंटिफाई करना होगा। तो एम्बीडेक्स्ट्रस राइटिंग जो होगी वो बताना है कि कौन-कौन सी जो राइटिंग है वो एम्बीडेक्स्ट्रस इंडिविजुअल ने लिखी है, और उसमें से बेसिकली दो है, मैं आपको पहले बता रही हूँ, दो सैंपल हैं, यानी कि एक इंडिविजुअल ने लिखा हुआ है एम्बीडेक्स्ट्रस था जो कि, और उसने एक राइट हैंड से लिखा है, एक लेफ्ट हैंड से लिखा है। तो पहले तो आपको ये फाइंड आउट करना है कि एम्बीडेक्स्ट्रस इंडिविजुअल जो था उसकी राइटिंग कौन-कौन सी है। उसके बाद में आपको फाइंड आउट करना है उन दोनों में से, यानी कि जो एम्बीडेक्स्ट्रस इंडिविजुअल की जब राइटिंग आपने फाइंड आउट कर ली, उसके बाद में उन दोनों में से कौन सी राइट हैंड से लिखी गई है, कौन सी लेफ्ट हैंड से लिखी गई है, ठीक है। तो इतना आपको करना है। और इतना करने के बाद में जब आपने उसका प्रिंट आउट पे आपने निकाल लिया था, उसके बाद में आपने उस पर सब कुछ लिख दिया था, फिर आपने उसी पेपर पे आपको सब कुछ मार्क करके बताना है कहाँ पे कैसा कैसा क्या क्या है और किस बेसिस पर आप ये सब कह रहे हैं, ये सब आपको, ये सब कुछ आपको वहाँ पर लिखना होगा। मतलब शॉर्ट में ही लिखिएगा, ऐसा नहीं मैं बहुत डिटेल में मांग रही हूँ, शॉर्ट में लिखिएगा, बस आपकी खुद की प्रैक्टिस हो जाए, आपको समझ में आ जाए एग्जामिनेशन किस तरह से करते हैं, बस इसी वजह से मैं आपसे करवा रही हूँ। जब इतना हो जाएगा उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको उन पेजेस का फ़ोटो क्लिक करनी है। फ़ोटो क्लिक करने के बाद में आप उसकी पीडीएफ बना सकते हैं तो आप उसकी पीडीएफ बना लीजिए, अदरवाइज़ आप उसकी इमेजेस भी शेयर करिए। शेयर आपको कहाँ करना है, ईमेल आईडी पर। ईमेल आईडी क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ, savvyforensics dot seven eight at the rate Gmail dot com, ठीक है। तो ये ईमेल आईडी है savvy forensics dot seven eight at Gmail dot com. यहाँ पर आपको सेंड करना है। यहाँ पर अगर आपको स्पेलिंग समझ में नहीं आ रही तो मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ एक बार। यहाँ पर इस पोजीशन पर देखिए, जो आपका लास्ट में कॉन्टैक्ट अस लिखा हुआ है बिल्कुल एंड में दिखेगा, यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस में देखिए savvy forensics dot seven eight at the rate Gmail dot com, ये वेबसाइट है। इसी वेबसाइट पर आपको सेंड करना है। टेलीग्राम जो मैं बता रही थी वो टेलीग्राम यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ से आप स्पेलिंग चेक कर लीजिए, ये आपका टेलीग्राम की लिंक है।
तो यहाँ से आप देख लीजिएगा। तो ये आपको टेलीग्राम से पीडीएफ को कलेक्ट करना है। वो पीडीएफ का आपको एनालिसिस करने के बाद में जो कुछ मैंने बताया है वो सब करने के बाद में आपको ये जो लास्ट में ईमेल आईडी लिखी है, यहाँ पर आपको मुझे उसकी पीडीएफ बना के या फिर जो भी आपने एनालिसिस करी है उसकी स्क्रीनशॉट्स मुझे आपको भेजने हैं। आप लोग मुझे भेजेंगे इनफैक्ट, ठीक है। तो इतना करना है। अब आप लोगों ने सही किया या गलत किया ये कैसे पता चलेगा? जब आप लोग मुझे भेजेंगे और उसमें से जिस इंडिविजुअल का मुझे सबसे बेस्ट लगेगा कि सबसे सही तरह से एनालिसिस करी है, उसका मैं बताऊंगी अगले वीडियो में कि वहाँ पर आप लोगों ने ऐसे ऐसे किया था। और उसके बाद में जो आपका उसके किस तरह से एग्जामिनेशन करना है, कैसे कैसे आपको करना चाहिए था, उसका भी मैं सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगी। पूरा प्रैक्टिकल वीडियो होगा, ऐसे पीपीटी बेस्ड नहीं होगा, वो पूरा प्रैक्टिकल वीडियो होगा। और उसी वीडियो में मैं आपको ये भी दिखाऊंगी कि जिसने सबसे अच्छी तरह से किया था वो किसका था। अगर मुझे किसी का भी समझ में नहीं आया तो मैं नहीं दिखाऊंगी, लेकिन अगर किसी का मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैं ज़रूर से दिखाऊंगी, ठीक है। तो इतना हो गया। और बाकी इस तरह से आपको काम करना है। और ये कब तक आपको मुझे सेंड कर देना है? संडे तक। संडे तक का टाइम है आपके पास, संडे तक आप इस काम को करिए और संडे को ही आपको मुझे सेंड कर देना है, क्योंकि मंडे को मैं वीडियो बनाऊंगी तो मंडे तक मेरे पास डेटा होना चाहिए। इसीलिए संडे तक आपको मुझे भेज देना है। आपका जितना आपने जो कुछ एनालिसिस करी है, जितना समझ में आता है उतना करिए। ज़रूरी नहीं है कि आपका सब कुछ सही ही हो, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं हो पाता है, लेकिन जब आप करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तभी आप सीखेंगे। तो इसके लिए ज़रूर से करिएगा, होमवर्क ज़रूर से करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा भी आएगा, आपको चीज़ें समझ में भी आएंगी किस डायरेक्शन में आपको एग्जामिनेशन करना होता है, ठीक है। सो उम्मीद करती हूँ आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी किस तरह से आपको होमवर्क करना है। और ये वीडियो जो था ये भी आपको समझ में आ गया होगा, जहाँ पर हमने नंबर्स का एग्जामिनेशन पढ़ा है। सो यहाँ तक जितना मैंने पढ़ाया है उसी में से आपको एग्जामिनेशन करना है, कुछ अलग नहीं करना है। बस आपको समझना है कि किस तरह से एग्जामिनेशन करना होता है और फिर मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी कि किस तरह से आपको करना चाहिए था और किसने सबसे अच्छी तरह से किया है।